हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम government institute of medical sciences Kasna, greater Noida, Uttar Pradesh की राज्य सरकार द्वारा स्थापित प्रतिष्ठित और अग्रणी अस्पतालों में से एक है। आज इसके बारे में पूरी जानकारी हासिल करेंगे, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। Government institute of medical sciences Kasna, greater Noida, Uttar Pradesh की राज्य सरकार द्वारा स्थापित प्रतिष्ठित और अग्रणी अस्पतालों में से एक है। कॉलेज लोकप्रिय रूप से GIMS Greater Noida के रूप में जाना जाता है, जो greater noida, उत्तर प्रदेश में स्थित है। College King George's Medical University, Lucknow से संबद्ध है और राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग एनएमसी द्वारा अनुमोदित है। कॉलेज सभी आधुनिक तकनीक से लैस अच्छी तरह से प्रशिक्षित और उच्च शिक्षित संकाय सदस्यों का एक अच्छा अनुपात प्रदान करता है। GIMS में बहुत अच्छे संकाय हैं जो प्रतिष्ठित संस्थानों से आए हैं और सभी अत्यधिक अनुभवी और समर्पित है। अस्पताल पूरी तरह कार्यात्मक है जो रोगियों को व्यापक देखभाल प्रदान करता है। GIMS में बहुत अच्छे संकाय हैं जो प्रतिष्ठित संस्थानों से आए हैं और सभी अत्यधिक अनुभवी और समर्पित है। अस्पताल पूरी तरह कार्यात्मक है जो रोगियों को व्यापक देखभाल प्रदान करता है। इस वीडियो में हम GIMS Greater Noida के सभी आवश्यक विवरण जैसे सुविधाएं, पाठ्यक्रम, प्रवेश मार्गदर्शन, शुल्क संरचना, आवेदन कैसे करें, पात्रता, कट ऑफ, परिणाम, परामर्श और अन्य विवरण साझा करेंगे। GIMS Gautam Buddha नगर में कासना के पास greater noida में स्थित है और गौतम बुद्ध नगर, हापुड़, बुलंदशहर, खुर्जा, जेवर, मथुरा और पड़ोसी क्षेत्रों को पूरा करता है। ये government institute of medical sciences greater Noida सुविधाएं हैं जो GIMS Greater Noida में पढ़ने या पहले से पढ़ने वाले छात्रों को दी जाती है। Medical, computer labs, library, sports, auditorium, cafeteria, hostel, laboratory, hospital, OPD, centre for community medicine, blood bank, medical, social and welfare services. यहाँ पर सीट की अगर बात करें तो यहाँ पर 100 MBBS सीट है। फीस स्ट्रक्चर की अगर बात करें तो यहाँ पर पूरा डिटेल में बताता हूँ, जान लीजिए। अंडर ग्रेजुएट के लिए GIMS greater Noida fees structure आइए जान लेते हैं। Course school fees, application form एक सौ रुपए, जनरल कैटेगरी के लिए ट्यूशन फीस अठारह हजार रुपए और ओबीसी, एसटी, एससी के लिए नौ हजार रुपए, अन्य शुल्क चार हजार प्रति वर्ष, डेवलपमेंट फीस दो हजार प्रति वर्ष।
सेंट्रल लाइब्रेरी फीस एक हजार प्रति वर्ष, एग्जामिनेशन फीस बारह हजार पर एग्जाम के लिए, कंप्यूटर फीस पाँच सौ प्रति परीक्षा के लिए, मार्कशीट फीस एक हजार रुपए प्रत्येक मार्कशीट के लिए, एडमिशन फीस दो हजार रुपए। At a time of admission investment एक हजार रुपए at a time of admission student welfare एक हजार रुपए at a time of admission athletic association एक हजार रुपए at a time of admission miscellaneous fees तीस हजार रुपए at a time of admission caution money वापसी योग्य दस हजार रुपए। Total fees for general category के लिए तिरासी हजार छह सौ रुपए। ओबीसी, एसटी, एससी वर्ग के लिए टोटल फीस चौहत्तर हजार छह सौ रुपए। हॉस्टल फीस तीन हजार प्रति माह और मेस फीस दो हजार पाँच सौ रुपए प्रति माह। हमारे बताए हुई फीस से कुछ परिवर्तन हो सकता है। यहाँ पर MBBS स्टूडेंट को स्टीपेंड के दौरान सत्रह हजार रुपए महीना मिलता है और बॉन्ड के खिलाफ अगर कोई स्टूडेंट करता है तो उसे दस लाख रुपए जुर्माना देना पड़ेगा। यहाँ की कट ऑफ देखें तो 2021 में पहली राउंड का ओपनिंग रैंक जनरल कैटेगरी के लिए तीन हजार एक सौ चौसठ और क्लोजिंग रैंक चार हजार छह सौ सत्तर था और 646 मार्क्स लाने वाले स्टूडेंट को यहाँ पर MBBS में एडमिशन मिला था। ठीक उसी तरह ओबीसी कैटेगरी के लिए ओपनिंग रैंक 6009 और क्लोजिंग रैंक 6506 था और छह सौ सैंतीस मार्क्स लाने वाले स्टूडेंट को यहाँ पर MBBS में एडमिशन मिला था। एससी कैटेगरी के लिए ओपनिंग रैंक तैंतीस हजार सात सौ इकतालीस और क्लोजिंग रैंक पैंतालीस हजार तीन सौ चौदह था और पाँच सौ बावन मार्क्स लाने वाले स्टूडेंट को यहाँ पर MBBS में एडमिशन मिला था। EWS के लिए ओपनिंग रैंक चार हजार सात सौ सतहत्तर और क्लोजिंग रैंक चार हजार नौ सौ दस था और छह सौ पैंतालीस मार्क्स लाने वाले स्टूडेंट को यहाँ पर MBBS में एडमिशन मिला था। एसटी कैटेगरी के लिए रैंक उनसठ हजार आठ सौ छब्बीस और 531 मार्क्स लाने वाले स्टूडेंट को यहाँ पर MBBS में एडमिशन मिला था। फ्रेंड्स, कुछ और भी कैटेगरी हैं जो सब वीडियो में कहना संभव नहीं है। सब कैटेगरी की अगर बात करेंगे तो वीडियो ज्यादा लंबा हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर मन में कोई संदेह है तो जरूर कमेंट करें। आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी दबा लो ताकि हमारे आने वाले हर वीडियो का सूचना आपको मिल।